नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे आपके facebook अकाउंट में जो भी आपने email id को दी है ना, उस वाली email id को चेंज कर सकते हो। तो चलिए आज के इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपका जो facebook का ऐप है उसे ओपन कर देना है। जैसे आप facebook के ऐप को ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको सबसे पहले तो आपका जो facebook का आइकॉन दिखाई दे रहा है ना, आपका प्रोफाइल फोटो, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके प्रोफाइल फोटो वाले ऑप्शन पे, तो अभी आप देख सकते हो हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है। तो नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का, आपको सिंपली इस वाले सेटिंग्स एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप क्लिक करोगे सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे, तो फिर एक बार आपको यहाँ पर एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको फिर एक बार इस पर क्लिक कर देना होगा। अब जैसे आप क्लिक करोगे सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे, तो अब आप देख सकते हो कि बहुत सारी जो सेटिंग्स है वो हमें दिखाई दे रही है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि होगा पर्सनल इन्फॉर्मेशन का। तो आपको ये जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन है इसे ढूंढ लेना है और इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो अब जैसे आप ओपन करोगे पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे, तो यहाँ पर आपको आपकी name, contact information, identity confirmation सारे डिटेल्स दिखाई देगी। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको एक यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि होगा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन का। तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये वाली जो email id है वो हमने दी है, वो हमें दिखाई दे रही है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इस वाली email id पे क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे तो ये आप देख सकते हो हमने अभी इस वाली email id को फ़िलहाल के लिए दिया है। लेकिन अगर आपको दूसरी email id को देना है और या फिर इसे चेंज करना है तो सबसे पहले तो आपको एक दूसरी email id को ऐड करना होगा। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा ऐड email address का ऑप्शन, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आप देख सकते हो add an additional email address और सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले अब आपको क्या करना है, जो भी email id को आपको ऐड करना है वो वाली email id आपको यहाँ पर लिख देनी है। उसके बाद में आपको जो भी पासवर्ड होगा, आपका जो भी facebook का पासवर्ड होगा ना, उस वाली facebook अकाउंट का पासवर्ड आपको यहाँ पर लिखना है और उसके बाद में आपको जो है ऐड email वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि यहाँ पर ये वाला जो email है ना, ऐसा ही एक नया email ऐड हो जाएगा। अब नए email को ऐड करने के बाद अगर आपको जो पुराना email है उसे हटाना होगा तो आप हटा सकते हो, नहीं हटाना तो भी चलेगा। अगर आपको इसे हटाना है तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद में आपको नीचे की तरफ रिमूव वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा और इस पर क्लिक करने के बाद आपको आपका जो भी facebook अकाउंट का पासवर्ड है ना उसे एंटर करना है यहाँ पर और फिर आपको यहाँ पर रिमूव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो इससे आपका जो email id है ना वो चेंज हो जाएगी आपके facebook अकाउंट में। फिलहाल के लिए मुझे अपना facebook अकाउंट का पासवर्ड याद नहीं है तो इसलिए मैं नहीं कर रहा। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.